आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मारुति Eeco के बारे में, क्योंकि भाई जो मारुति की Eeco है ये गाड़ी काफ़ी अच्छा सेल फिगर लाती थी, लेकिन भाई आजकल जो है इसका जो डिज़ाइन है, जो लुक है, वो काफ़ी ज़्यादा आउटडेटेड और बहुत ज़्यादा बॉक्सी लगने लगा है। तो ऐसे में जो है भाई Suzuki कंपनी जो है अपनी Eeco में काफ़ी बड़े बड़े अपडेट्स करने वाली है। अगर आप लोग भाई Eeco को परचेस करने का प्लान कर रहे हो तो यार भाई थोड़ा सा वेट कर लो, क्योंकि भाई जो Eeco है ना इसमें आपको काफ़ी बड़े बड़े Changes मिलने वाले हैं। बाकी जो है इंजन वगैरह भी आपको थोड़ा सा चेंज मिलेगा, जो कि आज इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन हम प्रोवाइड कराने वाले हैं। भाई जो Eeco है इसमें आपको मिल जाता है 1.2 लीटर का K twelve N dual jet engine, जो कि आपको V V T four cylinder petrol engine के साथ ये गाड़ी मिल जाती है। और भाई इसमें आपको सी एन जी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और इसका भाई जो माइलेज है पेट्रोल पे वो आपको मिल जाता है 20 के आसपास का। बाकी जो है भाई सीएनजी पे ये आपको 28 तो मान के चलो, बाकी भाई लोड वगैरह तो रहे तो आपको 26 का माइलेज दे देती है। लेकिन इसका भाई जो इंजन है कंपनी वो रीट्यून करेगी, जो कि भाई आरपीएम वगैरह 250 500 बढ़ जाएंगे, जिससे कि जो गाड़ी की मैक्स पावर है वो आपको 90 एचपी के आसपास तक का मिल जाएगी। साथ ही गाड़ी का जो टॉर्क होगा वो आपको 110 एनएम के आसपास तक का देखने को मिलेगा, जिससे कि भाई गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है, एक्सेलरेशन है और जो टॉप स्पीड है वो आपको ज़्यादा मिल जाएगी। स्पीड आपको 140 के आसपास तक का देखने को मिलेगी भाई। बाकी जो है गाड़ी आपको BS6 compliant देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें गाड़ी के डायमेंशन तो भाई जो गाड़ी की ओवरऑल लेंथ होगी ना Eeco की, वो आपको मिल जाएगी तीन हज़ार छः सौ पचहत्तर एम एम की। साथ ही इसकी भाई जो होगी चौड़ाई वो आपको मिल जाएगी चौदह सौ पचहत्तर एम एम की। हाइट आपको मिल जाएगी अठारह सौ तीस एम एम की। व्हील बेस आपको मिलेगा तेईस सौ पचास एम एम का। भाई गाड़ी का जो वजन होगा वो आपको हज़ार किलो का देखने को मिलने वाला है। बाकी जो है इसमें आपको भाई मिल जाएगा फाइव लोग को बैठाने का सीटिंग कैपेसिटी। भाई डोर्स आपको फाइव मिल जाएंगे। बूट स्पेस आपको 275 लीटर का देखने को मिल जाएगा। जो भाई फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो आठ लीटर बढ़ा दी जाएगी। भाई फ्यूल टैंक अब आपको मिल जाएगा चालीस लीटर का। और भाई जो Eeco है इस गाड़ी में आपको फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम, एबीएस, ईबीडी देखने को मिल जाता है। साथ ही जो है भाई इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा अब हिल होल्ड असिस्ट और भाई इसमें आपको क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिलेगा भाई, क्योंकि लोग जो है इस गाड़ी को ज़्यादातर भाई यूज़ करते हैं कॉमर्शियल, तो भाई उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है पैरों को, तो इसमें जो भाई अब आपको मिल जाएगा क्रूज कंट्रोल। और इसका भाई जो टायर की प्रोफाइल है वो आपको मिलेगी वाइडर। अभी जो भाई आपको टायर मिलता है वो मिल जाता है एक सौ पचपन आर तेरह का मिल जाता है। और भाई जो टायर है वो अब आपको बड़ा मिलेगा, वाइड मिलेगा, जिससे कि भाई आपको काफ़ी अच्छा बैलेंस मिल जाएगा। और भाई इसमें आपको अलॉय व्हील्स नहीं मिलते हैं, शायद भाई उसमें आपको अलॉय व्हील देखने को मिले भी, भाई कंफर्म नहीं है, ठीक है। बाकी जो भाई आपको इसमें स्टील व्हील ही मिलेगा। हाँ भाई उस पर आपको अलॉय जैसे दिखने वाले व्हील कैप देखने को मिल सकते हैं, बाकी कोई चांस नहीं है।
बाकी भाई इसका भाई जो होगा स्पेयर व्हील वो आपको पतला सा देखने को मिल जाएगा। गाड़ी जो भाई आपको आगे और पीछे एसी के वेंट मिलेंगे भाई, साथ ही आपको मिल जाएगी फोल्डेबल स्प्लिट की सीट और इसका जो एमआईडी वगैरह है वो आपको टीएफटी का मिलेगा भाई, जो कि काफ़ी बेसिक रहेगा दिखने में। इसका भाई जो क्लस्टर है वो आपको नेगेटिव डिस्प्ले के साथ मिलेगा, जो कि बहुत ही नॉर्मल सा रहेगा। साथ ही भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा चार्जिंग सॉकेट, जो कि भाई आपको आगे और पीछे ये तो मिलेगा भाई। साथ ही आपको 12 वोल्ट का भी कन्वर्टर देखने को मिल जाएगा। इसके भाई जो मिरर्स हैं वो आपको पावर विंडो के साथ मिलेंगे। बाकी जो है गाड़ी भाई जो लुक है ना कंपनी वो चेंज करने वाली भाई। इसका जो फेस है, जो गाड़ी की हेडलाइट है वो आपको न्यू डिज़ाइन की देखने को मिल जाएगा भाई। गाड़ी में आपको नए मिल जाएंगे डीआरएल्स, साथ ही आपको नई मिल जाएगी ग्रिल, नए बम्पर, नया Suzuki का लोगो थ्री में क्रोम फिनिश में भाई। पीछे आपको मिल जाएगा रियर वॉशर वाइपर भाई। आगे भी आपको डुअल वॉशर वाइपर देखने को मिलने वाले हैं। गाड़ी का भाई जो डोर वगैरह है उसकी जो मस्कुलरिटी है, जो भाई छत है, जो वहाँ की मस्कुलरिटी है भाई, सब कुछ आपको न्यू मिलने वाली है। मतलब जो है मारुति कंपनी जो है Eeco को पूरा रीट्यून करने वाली है, look wise, engine wise, feature wise, ठीक है। और भाई जो Eeco है ये आपको अभी मिल जाती है पाँच लाख तीस हज़ार रुपये से लेके आठ लाख के आसपास तक का भाई ये आपको एक्स शोरूम मिल जाती है। तो भाई इसका जो नया वेरिएंट आएगा वो महंगा रहेगा, करीब मान के चलो पचास से साठ हज़ार रुपये भाई। वो गाड़ी उतनी महंगी तो हो ही जाएगी। और भाई जो Eeco है इसका जो भाई जनरेशन नेक्स्ट वाला है वो आपको मिल जाएगा 2024 के मिड तक भाई। चाहो तो वेट कर लेना, बाकी भाई और कोई ऑप्शन भी नहीं है आपके पास इस गाड़ी के अलावा। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।